के Current affairs के सत्र में हम कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक को लेंगे जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और प्रतिदिन के स्तर पे मैं आप सभी को कुछ छोटे छोटे टॉपिक उठा रहा हूं, छोटे छोटे या फिर बहुत बड़ी संख्या में टॉपिक इसलिए नहीं उठा रहा हूं ताकि आपको चीजें याद रहें, रिवाइज रहें। बस इतने ही टॉपिक जितने करवाता जा रहा हूं इनको रिवाइज करते जाओ करते जाओ, ठीक है। तो Current affairs के आज पहले अंक में जो हम पढ़ने जा रहे हैं, कर्नाटक का एक जंक्शन है जिसका नाम है हुब्बली जंक्शन, ठीक है, हुब्बली जंक्शन। ये आपका रेलवे का सबसे बड़ा रेल प्लेटफॉर्म बन गया है, विश्व का सबसे लंबा रेल प्लेटफॉर्म बन गया है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी आपको एक क्वेश्चन है, आपको ध्यान रखिएगा। वैसे इसका पहले नाम था श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुब्बली जंक्शन, ठीक है। इसका एक नाम था, 2015 में नाम परिवर्तन हुआ आपका, श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुब्बली जंक्शन। तो हुबली जंक्शन जो है आपका क्या हो गया है, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बन गया है, ठीक है। रेल प्लेटफॉर्म समझते हैं ना, प्लेटफॉर्म जहां पर रेल आकर के खड़ी होती है। वैसे रेल किसे बोलते हैं, रेल जो होती है ना, रेल आपकी जो पटरियां होती हैं, पटरियां जो होती हैं ना, पटरियों को रेल कहा जाता है। रेल किसे कहते हैं, पटरियों को। इसके ऊपर चलने वाली जो गाड़ी है उसको रेलगाड़ी कहते हैं, है ना। रेल जो पटरियां होती हैं ना, जिनको पटरियां, जिनके ऊपर रेल चलती है, जो इसका पथ परिवहन है, लौह पथगामिनी भी बोलते हैं, लोहे के पथ पर चलने वाली लौह पथगामिनी लो जो है रेलवे। तो रेलगाड़ी ये रेल प्लेटफॉर्म है। प्लेटफॉर्म यानी यहां पे ये वाला देख रहे हैं, ये प्लेटफॉर्म जहां पे स्टेशन पे आकर के गाड़ी रुकती है, तो ये प्लेटफॉर्म होता है जहां पे यात्रीगण इंतजार कर रहे होते हैं और ट्रेन पे बैठते हैं या फिर निकलते हैं। तो श्री सिद्धारूढ़ा स्वामी जी हुबली जंक्शन है आपका। इसी को जो है 2015 में पहले इसका नाम बदल दिया गया था, हुबली जंक्शन का नाम बदल करके रख दिया गया था आपका। और जो है अभी ये इसका नाम हुबली जंक्शन है, धारवाड़ कर्नाटक में अवस्थित है आपका। कहां पे है? धारवाड़ कर्नाटक में, धारवाड़ कर्नाटक में। ये आपका विश्व का सबसे लंबा रेल प्लेटफॉर्म हो गया है। इसका गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड है इसका, हुबली जंक्शन का, तो ये ध्यान रखना है। और इसका कौन सा प्लेटफॉर्म है? प्लेटफॉर्म नंबर आठ, प्लेटफॉर्म नंबर आठ। ये आपका विश्व का सबसे लंबा रेलवे जंक्शन का, रेलवे प्लेटफॉर्म का दर्जा दिया गया है। और 12 मार्च 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस प्लेटफॉर्म का उद्घाटन किया गया था। टोटल 1507 मीटर की, 1507 मीटर जो है आपका ये लंबा है ये प्लेटफॉर्म। प्लेटफॉर्म नंबर आठ की बात कर रहे हैं, ठीक है। इससे पहले जो सबसे लंबा जंक्शन था वो था आपका गोरखपुर का हमारा, ठीक है। उत्तर प्रदेश के गोरखपुर का जो प्लेटफॉर्म था उसकी लंबाई थी तेरह सौ छाछठ, तेरह मीटर, ठीक है। अब उससे बड़ा बन चुका है 1507 metre Hubli junction platform number आठ, ठीक है। तो ये आपका विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म बन चुका है। ध्यान रखिएगा, जो विश्व के पाँच सबसे बड़े प्लेटफॉर्म है ना, उनमें से चार भारत के हैं, चार भारत के हैं, टॉप फाइव में चार भारत के हैं। पहले नंबर पे तो हुबली जंक्शन हो गया आपका, कितना है, 1507 मीटर की लंबाई है इसका, प्लेटफॉर्म नंबर आठ। दूसरा हमारा गोरखपुर जंक्शन, गोरखपुर उत्तर प्रदेश में है, तेरह मीटर की लंबाई है। एक आपका केरल का है कोल्लम जंक्शन, कल कोल्लम के बारे में बताया था, विश्व का संविधान साक्षर जिला भी बना ये, तो कोल्लम जंक्शन 1180 मीटर तीसरे नंबर पे। चौथे नंबर पे खड़गपुर जंक्शन है, खड़गपुर आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है, कहां पड़ता है खड़गपुर? पश्चिम बंगाल में, एक हजार बहत्तर मीटर है। फिर इसके बाद आपका अमेरिका का है, अमेरिका का स्ट्रेट स्ट्रीट सबवे है आपका, वो आपका फिर इसके पांचवें नंबर पे आता है। तो पहले नंबर पे हुबली जंक्शन हो गया है, ये आप लिख लीजिएगा, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म आपका कर्नाटक में बनाया गया, प्लेटफॉर्म नंबर आठ। ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा सभी। कहां पर स्थित है ये? आपका कर्नाटक पे धारवाड़ क्षेत्र में अवस्थित है। सभी लोगों को क्लियर है, भूलना नहीं है टॉपिक को, ठीक है। हुबली जंक्शन, हुबली जंक्शन धारवाड़ कर्नाटक क्षेत्र। इसके बाद दूसरा है आपका, ये आप देख रहे हैं हाई कोर्ट ऑफ केरला है ये, आपको ये बिल्डिंग जो देख पा रहे हैं हाई कोर्ट ऑफ केरला है। और इसके बारे में एक बहुत महत्वपूर्ण खबर है, उच्च न्यायालय है ये, और इस उच्च न्यायालय के द्वारा क्षेत्रीय भाषा में निर्णय देने वाला ये पहला आपका न्यायालय बन गया है, ठीक है। क्षेत्रीय भाषा में निर्णय देने वाला पहला न्यायालय, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय देने वाला पहला न्यायालय बन गया ये, क्षेत्रीय भाषा में निर्णय। अब क्षेत्रीय भाषा यहाँ पे मलयालम है, कौन सा है? मलयालम है। अभी सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं डी वाई चंद्रचूड़, है ना, वो प्रमोट भी कर रहे हैं कि भाई क्षेत्रीय भाषाओं में निर्णय दिए जाएं, उनमें अनुवादित किया जाए। आप देखिए संविधान में, जो हमारी संविधान है, संविधान में 22 क्षेत्रीय भाषाएं हैं, 22 भाषाओं के बारे में चर्चा की गई है। इसको लेकर के अलग से मैंने जो है अनुसूची वाली क्लास आपकी अलग से ले रखी है और आप लोग उसे देख लीजिएगा। वहां पे मैंने बताया है असमी, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मणिपुरी, मराठी, हिंदी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु, उर्दू, मलयालम। तो मलयालम आपका जो है यहाँ की केरल की है।
तो भारत के जो मुख्य न्यायाधीश हैं डी वाई चंद्रचूड़, वो जो है सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के निर्णयों को क्षेत्रीय भाषा में प्रकाशित करने के पक्षधर हैं कि भारतीय संविधान की 22 भाषाओं में इनको कम से कम प्रकाशित किया जाए। और इसके लिए उन्होंने कहा कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसका प्रयोग किया जाए, प्राकृतिक भाषा प्रसंस्करण का प्रयोग किया जाए, तो ये बहुत आसानी से अनुवाद किया जा सकता है। और इसके लिए एक जो है कमेटी भी बनाई गई थी अमय ओका के अध्यक्षता में। एक कमेटी बनाई गई थी अमय ओका की अध्यक्षता में। किसकी अध्यक्षता में? अमय ओका की अध्यक्षता में एक कमेटी भी सुप्रीम कोर्ट ने बनाई है, अमय ओका। अमय ओका की अध्यक्षता में कि उच्चतम न्यायालय के जो निर्णय हैं उनको क्षेत्रीय भाषा में अनुवाद किया जाए, तो अमय ओका की अध्यक्षता में एक समिति गठित की गई है। तो अभी हाल ही में फरवरी 2023 में केरल जो आपका उच्च न्यायालय है, हाई कोर्ट है, क्षेत्रीय भाषा में मलयालम में निर्णय प्रकाशित करने वाला भारत का पहला हाई कोर्ट बन गया है। भारत का अभी देखिए अंग्रेजी और हिंदी का प्रयोग आमतौर पे होता है, अब क्षेत्रीय रीजनल लैंग्वेज को लेकर के भी प्रमोट करने को लेकर जो इस समय मौजूदा आपके सीजीआई हैं वो इस पे काम कर रहे हैं, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। ये एक इंपॉर्टेंट है, भारत का पहला उच्च न्यायालय बन गया है मलयालम भाषा में प्रकाशित करने वाला। और केरल के इस समय मुख्य न्यायाधीश है एस मणिकुमार। कौन है? एस मणिकुमार। एस मणिकुमार, ध्यान रखना है, एस मणिकुमार केरल के क्या है आपके, आपके मुख्य न्यायाधीश हैं एस मणिकुमार, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और मलयालम में जो है इन्होंने पूरा का पूरा दो मामलों की सुनवाई कर रहे थे, एक था आपका वाहन क्रय ऋण, ठीक है, और दूसरा था चेक डैम निर्माण से संबंधित निर्णय। इन दोनों निर्णयों को उन्होंने मलयालम भाषा में प्रकाशित करवाया। तो ये आपको दिमाग में बैठा लीजिए, ये एक क्वेश्चन आपका बन सकता है, बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो केरल आपका पहला रीजनल लैंग्वेज में, Kerala high court publish judgement in regional language, तो ये आपका एक क्वेश्चन बन गया। अगला चलते हैं, ये देखिए तमिलनाडु क्लाइमेट समिट 2022 हुई है और इस समिट में तमिलनाडु स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है, ठीक है। स्वयं का जलवायु परिवर्तन लिख लीजिएगा, ये तमिलनाडु स्वयं का जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है, ठीक है। स्वयं का इन्होंने क्लाइमेट चेंज पर एक जो है मिशन स्टार्ट किया है। अब देखिए आपको पता है कि भारत सरकार के द्वारा क्लाइमेट चेंज मिशन चलाया जाता है, तो इसी तर्ज पे 2021-22 का जब बजट आया था उसमें तमिलनाडु सरकार के द्वारा 500 करोड़ रुपए के व्यय के साथ जलवायु परिवर्तन अनुकूलन और शमन गतिविधियों के लिए बहुत सारे कार्यक्रम स्टार्ट करने की बात की थी और इसी में जलवायु परिवर्तन मिशन भी स्टार्ट करने की घोषणा की गई थी। और इसके लिए सरकार ने तीन मिशन चलाए थे, पहला ग्रीन तमिलनाडु मिशन, दूसरा तमिलनाडु आर्द्र भूमि मिशन और तीसरा तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन, ठीक है। तीन मिशन थे। नंबर एक आपका क्या है, ग्रीन तमिलनाडु मिशन।
Green Tamil Nadu mission, Tamil Nadu mission, ठीक है। नंबर दो आपका कौन सा है? नंबर दो है आपका तमिलनाडु आर्द्रभूमि मिशन, तमिलनाडु आर्द्रभूमि मिशन, आर्द्रभूमि मिशन, ठीक है। और तीसरे नंबर का जो आपका है वो है तमिलनाडु ग्रीन क्लाइमेट, ये तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन, तमिलनाडु, तो यही आपका स्टार्ट किया गया है जलवायु परिवर्तन मिशन, ठीक है। तमिलनाडु ग्रीन, तमिलनाडु मिशन, तमिलनाडु आर्द्र भूमि मिशन, तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन, ठीक है। तो इसके लागू करने के उद्देश्य से एक कंपनी बनाई गई, तमिलनाडु ग्रीन क्लाइमेट कंपनी। इनको लागू कौन कराएगी? Tamil Nadu Nadu green climate company, ठीक है। तो ये तमिलनाडु भारत का पहला राज्य बना है। 9 दिसंबर 2022 को जो है तमिलनाडु के द्वारा ये देश का पहला राज्य बन गया। 9 दिसंबर 2022 को ये मिशन स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे जो मुख्यमंत्री हैं इनका नाम है एम के स्टालिन। क्या नाम है इनका? तमिलनाडु के मुख्यमंत्री का नाम सभी लोग जानते हैं। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन। उनके द्वारा तमिलनाडु क्लाइमेट समिट हुई थी 2022 की, ठीक है। तमिलनाडु क्लाइमेट समिट हुई थी, इस समिट पर ही उन्होंने जलवायु परिवर्तन मिशन स्टार्ट किया था। तो ये आपको दिमाग में बैठा लेना है। चेन्नई में समिट आयोजित की गई थी, ठीक है। और आपको पता है इस पे भारत सरकार के द्वारा नेशनल मिशन चलाए गए हैं और नेशनल मिशन के तर्ज पर ही ये आपको चलाए गए हैं। भारत सरकार ने आठ मिशन चलाए हैं राष्ट्रीय स्तर पर जलवायु परिवर्तन में। एक तो आपका राष्ट्रीय सौर ऊर्जा मिशन चलाया गया है, दूसरा उन्नत ऊर्जा दक्षता के लिए राष्ट्रीय मिशन चलाया गया है, सतत पर्यावास राष्ट्रीय मिशन चलाया गया है, राष्ट्रीय जल मिशन भी इसी के तहत चलाया गया, नेशनल वाटर मिशन आपका, हिमालयी पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखने के लिए राष्ट्रीय मिशन चलाया गया है, हरित भारत के लिए मिशन चलाया गया है, सतत कृषि के लिए मिशन चलाया गया है और जलवायु परिवर्तन के सामरिक ज्ञान पर राष्ट्रीय मिशन चलाया गया है। वैसे ही आपके तमिलनाडु सरकार के द्वारा भी क्या किया गया है, मिशन चलाया गया है। ध्यान रखना है, ये एक आपका इंपॉर्टेंट Current affairs का टॉपिक है, ठीक है। तो ये आपका देखिए जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला देश का पहला राज्य तमिलनाडु बना है, ठीक है। इस पे तमिलनाडु ने 9 दिसंबर 2022 को स्टार्ट किया है। मिशन की शुरुआत तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन द्वारा 9 दिसंबर 2022 को की गई है। और इसके तहत जो है जलवायु कार्य योजना का क्रियान्वयन तमिलनाडु ग्रीन क्लाइमेट कंपनी करेगी। एक कंपनी बनाई गई है। 8 से 9 दिसंबर 2022 को चेन्नई में एक समिट आपकी बनाई गई थी। उस समिट में जो है जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन था, उसके दौरान ही एम के स्टालिन के द्वारा स्टार्ट किया गया। टारगेट है 2070 को राष्ट्रीय लक्ष्य से बहुत पहले कार्बन तटस्थता लक्ष्य हासिल कर लेना, है ना। भारत सरकार ने बोला है कि भाई 2070 तक हम भारत को कार्बन न्यूट्रल कर देंगे, तो उसी टारगेट में योगदान देने के उद्देश्य से ये काम किया गया है। ये देखिए एक जो है बहुत बड़ा जो है एक कार्यक्रम है जिसका नाम है पीएम मित्र। पीएम मित्र, ठीक है, पीएम मित्र पार्क बनाए जा रहे हैं आपके। ये पार्क किस लिए हैं? टेक्सटाइल को लेकर के, कपड़ा इंडस्ट्री को लेकर के मेगा पार्क बनाए जाए बड़े बड़े। तो अभी भारत सरकार के द्वारा 17 मार्च 2023 को 17 मार्च 2023 को मेगा पार्क बनाने की बात की गई है। सात मेगा पार्क बनाने की बात की गई है टोटल। ये देखिए टेक्सटाइल इंडस्ट्री के लिए, कपड़ा उद्योग के लिए है, तो सात मेगा पार्क बनाए जा रहे हैं। पीएम मित्र इसी को कहते हैं, प्रधानमंत्री mega integrated textile regional and apparel park, ठीक है। तो इसी का नाम पीएम मित्र रखा गया है। तो सात मेगा पार्क कहां कहां बनाए जा रहे हैं, इसको लेकर के क्वेश्चन बन सकता है। कहां कहां बना रहे हैं? सात मेगा पार्क बनाए जा रहे हैं, ठीक है। नंबर एक, पहला है तमिलनाडु पे, ठीक है, पहला बन रहा है तमिलनाडु पे, दूसरा बन रहा है कर्नाटक, कर्नाटक, तीसरा महाराष्ट्र। जहां पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री सेंट्रिक है वहां पर ये काम किए जाएंगे। गुजरात, गुजरात, यूपी, हमारा उत्तर प्रदेश भी है इसमें, ठीक है, और मध्य प्रदेश, एमपी। इन राज्यों में छह राज्य हैं, इन छह राज्यों में सात मेगा पार्क बनाए जाएंगे, ठीक है। इसके लिए सत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जा रहा है और इससे 20 लाख रोजगार सृजन की संकल्पना की गई है, ठीक है, 20 लाख रोजगार सृजन की संकल्पना की गई है। तो पीएम मित्र को लेकर के भारत सरकार क्या बना रही है? टेक्सटाइल पार्क बना रही है, ध्यान रखिएगा इसको, टेक्सटाइल पार्क बनाई जा रही है, ठीक है। और यहां पर जो है फाइव एफ की बात की गई है। फाइव एफ आप जानते हैं कि एक तरीके से प्रधानमंत्री जी के द्वारा किसी भी चीज को लेकर एक विजनरी प्लान दिया जाता है, तो यहाँ पे फाइव एफ की बात की गई है। फाइव एफ में क्या-क्या चीजें आती हैं? फाइव एफ में एक तो सबसे पहले चीज है फाइबर, है ना, देखिए फाइबर, जिसके थ्रू टेक्सटाइल बनता है। दूसरा है फैशन, फैशन को ध्यान में रखते हुए। तीसरा फॉरेन, यानी कि इसको क्या करना है हमें, निर्यात भी करना है विदेशों में। फैक्ट्री, फैक्ट्री तो फैक्ट्री के लिए ही आपके पूरे के पूरे निवेश पार्क बनाए जा रहे हैं। और तीसरा फॉर्म, जहां पे इनको स्टोर करेंगे। तो ये फाइव एफ विजन के तहत आपके पीएम मित्र पार्क बनाए जा रहे हैं, जहां पे बहुत सारी व्यवस्थाएं दी जाएंगी, बहुत सारी फैसिलिटीज अवेलेबल कराई जाएंगी। तो मेगा टेक्सटाइल पार्क बनाए जाएंगे आपके, क्या बनाए जाएंगे? Mega textile park, PM Mitra, ध्यान रखिएगा। एक ये बड़ा महत्वपूर्ण कार्यक्रम चालू किया गया है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। इसके बारे में लिख लीजिए, vibrant village programme most important programme है। और 2022-23 के दौरान ये पूरा का पूरा कार्यक्रम की घोषणा की गई थी, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। इससे ज्यादा क्वेश्चन मुझे जहां तक लगता है 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब ये कार्यक्रम क्या है? ये कार्यक्रम है जो बहुत छोटी-छोटी जनसंख्या वाले गांव हैं जो कि बॉर्डर्स में हैं, अंतरराष्ट्रीय बॉर्डर में अवस्थित हैं, उन बॉर्डर्स में अवस्थित गांवों को क्या करना है, उनको क्या करना है, उनको वाइब्रेंट करना है, उनको डेवलप करना है, उनको वो सारे लाभ पहुंचाने हैं जो कि लाभ सब तक पहुंच रहे हैं। तो जो सीमा प्रांतों में अवस्थित जितने भी आपके हैं, तो अभी वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को लेकर के गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा इस कार्यक्रम को लॉन्च किया गया 10 अप्रैल में। इस बार के बजट भाषण में था, 10 अप्रैल 2023 में इसको लॉन्च किया गया, इस पूरे कार्यक्रम को, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को। ठीक है, कहां पे इसको लॉन्च किया गया? आपको पता है कि हमारा सबसे पूर्वी जिला जो है, सबसे पूर्वी जिला है किबिथू। कौन सा? किबिथू। तो अरुणाचल प्रदेश में अंजाव जिला है। कौन सा है? अंजाव जिला है, अंजाव जिला। अंजाव जिले में ही एक गांव पड़ता है जिसका नाम है किबिथू। किबिथू ये भारत का सबसे पूर्वी जिला भी है। मैं एक बार आपको मैप में दिखाता हूं। मैप में आप देखिए, यहाँ पे अरुणाचल का मैप नहीं है क्या? नहीं, अरुणाचल का इसमें मैप नहीं है, मानचित्र नहीं है। बाकी चलो मैं, कोई बात नहीं, यहाँ पे मानचित्र नहीं, एक बार आप लोग मानचित्र में देख लेना, मिल जाएगा। तो किबिथू आपका ये सबसे पूर्वी गांव है, मतलब सबसे लास्ट पॉइंट है, संतानवे दस-, संतानवे डिग्री 25 मिनट पे आपका अवस्थित है। तो अरुणाचल प्रदेश के अंजाव जिले में सीमावर्ती गांव किबिथू है, वहीं पर लॉन्च किया गया आपका वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। क्या किया गया? वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को लेकर के बजट में व्यवस्था की गई थी इसको लेकर के। और है क्या वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम? जो सीमा क्षेत्रों पर गांव हैं, छोटे-छोटे गांव हैं जहां पे बहुत ज्यादा पॉपुलेशन नहीं है, 600-700 लोग रह रहे हैं, वहां पर वो सारी व्यवस्थाएं पहुंचाना, वहां पे एक, एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना। और वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम को 15 फरवरी 2023 को नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में कैबिनेट के द्वारा इसको, इस योजना को मंजूरी भी दी गई थी। तो ये एक आपका बहुत इंपॉर्टेंट परियोजना है और इसके तहत अभी चार राज्यों को लक्षित किया गया है, चार राज्यों के गांवों को लिया जाएगा। एक तो हिमाचल प्रदेश, दूसरा अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और उत्तराखंड, ठीक है, और लद्दाख, ठीक है। ये मैं चार राज्य और एक यूटी है इसमें, चार राज्य और एक यूटी है, इनके सीमावर्ती जितने भी है, एक तो हिमाचल प्रदेश है, दूसरा आपका अरुणाचल प्रदेश है, तीसरा आपका सिक्किम है, ठीक है, और हिमाचल, और चौथा है आपका उत्तराखंड, ठीक है। ये आपके चार हो गए, हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और उत्तराखंड, और साथ में लद्दाख। लद्दाख इनके जो गांव हैं, छोटे छोटे गांव हैं जहां पे बहुत कम आबादी रह रही है, लगभग अभी उनतीस सौ सड़सठ गांवों को चिन्हित किया गया है, nine two nine six seven. तो किबिथू से स्टार्ट किया गया है आपका, ठीक है, म्यांमार बॉर्डर से लगता है अरुणाचल प्रदेश में, वहां से स्टार्ट किया गया है। तो इनमें सबसे पहली बात, जहां पे मतलब इन गांवों में लोग रह रहे हैं वहां पे रहने के लिए इनको प्रोत्साहित किया जाएगा, वहां से इनके पलायन को रोकने का प्रयास किया जाएगा कि वहां से पलायन न करें, क्योंकि वो सारी व्यवस्थाएं इनको देने का प्रयास किया जाएगा जो व्यवस्थाएं राष्ट्रीय स्तर पर सभी को मिल रही हैं, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखिएगा, वाइब्रेंट विलेज एक्शन प्लान, ये पूरा का पूरा प्रोग्राम इसके तहत आपका डेवलप किया गया है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम बनाया गया है। ये आप देख सकते हैं, ये है किबिथू, मैंने आपको अभी दिखा दिया। ये मानचित्र है अरुणाचल प्रदेश का, यहाँ पे ये है आपका, ठीक है। यहाँ पे देखिए काफी गांव है, किबिथू है, काहो है, मुसाई है, तो यहाँ पर ये गांव आपके स्टैब्लिश हैं। तो ये आपके सबसे पूर्वी क्षेत्र के तौर पे आपका है जहां पे स्टैब्लिशमेंट है। मात्र देखिए किबिथू में 723 लोग ही हैं, ज्यादा लोग नहीं, एक सौ उनतीस घर है यहाँ पर, ठीक है। तो इन सभी को यहाँ से आपका बॉर्डर विलेज जो आपके हैं इनको डेवलप करने का प्रयास वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम के तहत किया जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो देखिए आपके ये देख रहे हैं, ये किबिथू है आपका। तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम से क्वेश्चन पूछेगा आपका। तो इस तरीके से वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम हो गया आपका, ठीक है। दूसरा टॉपिक आपका मेगा टेक्सटाइल पीएम मित्रा हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका एक टॉपिक हो गया यहाँ पे तमिलनाडु हो गया, जलवायु परिवर्तन मिशन, केरला हाईकोर्ट हो गया, और एक आपका हुब्बली जंक्शन हो गया। पांच टॉपिक आपके हो गए, आज के लिए इतना ही रखेंगे, ठीक है। हुब्बली जंक्शन विश्व का सबसे लंबा platform, Kerala high court regional language Malayalam में निर्णय जारी करने वाला पहला राज्य, तमिलनाडु आपका ग्रीन तमिलनाडु क्लाइमेट जलवायु परिवर्तन, तमिलनाडु जलवायु परिवर्तन मिशन चालू करने वाला पहला राज्य आपका बन गया। इसके बाद आपका पीएम मित्र सात राज्यों में, वो माफ करिएगा छह राज्यों में सात टेक्सटाइल पार्क बनाए जा रहे हैं, पीएम मित्र बनाया जा रहा है आपका, ठीक है। और इसके बाद जो है आपका आ, ये vibrant village programme most important है।
10 अप्रैल 2023 को किबिथू में अमित शाह जी के द्वारा इसको क्या किया गया, रिलॉन्च किया गया, स्टैब्लिश किया गया। और इसके तहत जो है हम बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर देंगे, समावेशी विकास की दिशा में प्रयास कर। तो ये आपको ध्यान रखना है, वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। ठीक है, आज के लिए इतना ही रखेंगे। ये महत्वपूर्ण टॉपिक है आप सभी के Current affairs के, और इतना बस रटते जाइए, याद करते जाइए, थोड़ा-थोड़ा आपका होता जाएगा, सारे टॉपिक कंप्लीट होते जाएंगे। तो नेक्स्ट क्लास में आगे के टॉपिक देखेंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं।